स्कूल शिक्षा विभाग की गाइडलाइन जारी, अतिशेष शिक्षक हटाने की हुई तैयारी। विभाग का कहना, पॉलिसी के अनुसार स्कूलों में नहीं रहेगा कोई सरप्लस, रुतबेदारों की पत्नियाँ और नजदीकी लोग हैं ज्यादातर अतिशेष। वार्षिक परीक्षाओं की नजदीक घड़ी को देख स्कूल शिक्षा विभाग विसंगतियों को सुधारने में जुट गया है। बच्चों को उत्कृष्ट अध्यापन देने के लिए शहरों और कस्बों के उन विद्यालयों पर अफसरों की नजर टिक गई है जहाँ अतिशेष शिक्षक है। विभाग का कहना है कि नई तबादला नीति के अनुसार इन टीचरों को उन शालाओं में भेजने की पूरी तैयारी है जो सालों से शिक्षक विहीन है। विभाग में अधिकारियों के मुताबिक इसके लिए जिला शिक्षा अधिकारियों को पॉलिसी के मुताबिक गाइडलाइन जारी कर दी गई है। शिक्षा अधिकारियों से कहा गया है कि वे अपने अपने जिले के ऐसे स्कूल चिन्हित करें जहां पर अतिशेष शिक्षक हैं और जो बिना काम के व्यस्त होकर विभाग से वेतन ले रहे हैं। ऐसे शिक्षकों की सूची तैयार कर पोर्टल पर अपलोड की जाए ताकि इन शिक्षकों को उन शालाओं में भेजा जाए जहां बच्चे अधिक हैं और टीचरों की कमी बनी हुई है। विभाग का अनुमान है कि प्रदेश में करीब बीस हजार से अधिक शिक्षक अतिशेष हैं। अगर यह इन शिक्षकों का समायोजन होता है तो निश्चित तौर पर अध्यापन व्यवस्था को सुचारू बनाने में विशेष मदद मिल सकती है। विभाग का कहना है कि दिसंबर अंत तक यह प्रक्रिया कंप्लीट कर ली जाएगी। इसके लिए समस्त संभागीय संयुक्त संचालक और जिला शिक्षा अधिकारी काम में जुट गए हैं। इनका है दबदबा। विभाग का कहना है कि राजधानी से लेकर जिलों में जाना होगा और कस्बा मुख्यालयों में अनेक अफसर, छुटभैया नेता और अन्य प्रभावशालियों की पत्नियों से लेकर उनके नजदीकी रिश्तेदार स्कूलों में सबसे अधिक अतिशेष है। प्रभाव के आधार पर इन्होंने सुविधा के अनुसार शहरों के स्कूलों में जरूरत न होने के बाद भी अपनों का तबादला करवाया है। इन्हें बताया भी गया कि शहरों में पूर्व से संबंधित विषयों के टीचर हैं, लेकिन इन्होंने प्रभाव का इस्तेमाल कर इन संस्थाओं में परिजनों को रखवाकर स्कूलों में अध्यापन व्यवस्था चौपट करवाने में महत्वपूर्ण रोल अदा किया है। विभाग के समक्ष अनेक चुनौतियां। प्रदेश में अतिशेष शिक्षकों को हटाने में विभाग के समक्ष हमेशा चुनौतियां बनी रही हैं। वर्ष 2012 से अभी तक के आंकड़े देखें तो शहरों में अतिशेष शिक्षकों को हटाने की प्रक्रिया तो हुई, लेकिन इस समायोजना में ताकतवर लोगों के नजदीकी यथावत रहे हैं, जबकि जो लोग अतिशेष की श्रेणी में आते ही नहीं थे तो उन्हें हटाकर दूरस्थ ग्रामों के स्कूलों में भेजा गया है। हालाँकि विभाग का कहना है कि इस बार ऐसा नहीं चलेगा। शहरों के स्कूलों में जो अतिशेष है उन्हें ग्रामों। भोपाल के हर संकुल में अतिशेष। भोपाल जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय की माने तो राजधानी में जितने भी हायर सेकेंडरी स्कूल संकुल केंद्र है, वहां हर विद्यालय में अतिशेष शिक्षक है। आनंद नगर, गांधीनगर, करोद, मिश्रीत, बगरौदा, रातीबड़, नवीन कन्या, कस्तूरबा, नूतन सुभाष गिन्नौरी, हमीदिया, सुल्तानिया कन्या स्टेशन एरिया, बालक उमावी स्टेशन एरिया, बालक बैरजिया जैसे स्कूलों में अतिशेष शिक्षक है। हालाँकि हाल के दिनों में जिला शिक्षा अधिकारी ने प्राचार्यों को निर्देश दिए हैं कि ऐसे टीचरों को उन स्कूलों में पढ़ाने के लिए भेजा जाए जहां विशेष शिक्षकों की कमी बनी हुई है।
इनका कहना, नई तबादला नीति के अनुसार अतिशेष शिक्षकों को हटाया जाना है। शीघ्र ही यह प्रक्रिया प्रारंभ हो रही है। ऐसे शिक्षकों को उन शालाओं में भेजा जाएगा जहां टीचरों की बच्चों की संख्या के अनुपात में कमी बनी हुई है। अभय वर्मा, कमिश्नर, लोक शिक्षण संचालनालय। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे आल पर सेट कर दे। धन्यवाद।